Hello all of you, Class 7 Maths Exercise 8.3 स्टार्ट करने जा रहे हैं इसमें आपको करने किया है कुशन है आपका 51 मैन केंड डू पीस आप वार्क इन 35 देज तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर लिख रहे हैं मैन और यहाँ पर लिख रहे हैं डेज इससे टापस अमनिये लिखा सबसें 151 मैन है इनको टाइम लगता 35 देज का तम Clayton मैन उसके बाद तो टाइम कम लगेगा जादे लगए आज़एगा इसके बाद मैन तो सबस्करा करने करदेूंद मैन तो सबस्करां मैं कं मैन तो मैंन कम हो रहे हैं दिखो मैंन पहले 51 थे अब 21 हो गया है तो वर्क में डेज हमारे पहले 35 थे अब टाइम ज़्यादा लएगा यह एक चीज कम हो रहे है एक चीज बढ़ रही है मीन्स आपको यह इन्वर्स inverse variation हो गया तो हम क्या करेंगे इसको लिखेंगे 51 ratio 35 और इसके बाद में लिखेंगे 35 21 और X तो हम क्या करते हैं जब सीधा-सीधा होता है तो हम upon में करते हैं इसका multiplex के साथ और इसका multiplex के साथ जब direct method होता है तो दोना चीज बढ़ रहे हैं दोना चीज कम हो रही है इसमें हम multiplex करेंगे multiplex करेंगे यह equal का sign लगाएंगे है ओके हम यहीं पर कर देते हैं अब क्या हो जाएगा 51 into 35 upon 21 equals to X 7 से cancel कर दो 7 3 या 21 75 35 3 से को cancel कर दो 17 यानि कि 17 5 जाब कितना होता है 85 equals to X यानि कि कि इतने days लग जाएंगे उसे complete करने में 85 days तो यह हमारा answer हो गया तो इस टाप से सारे के सारे कुछें साब सौल करोगे और इसी टाप के कुछें हम जाला नहीं कराएंगे एक दू कुछें कराएंगे बागी आपको कुछ से करने होगा जितना आप लोग कुछ से करोगे उतना आप के लिए बैटर होगा तो लेट स्टार्ट नेक्स कुछें हमारा कुछें हमारा in a camp there are enough food for 600 soldiers for 45 days यहां पर हम लिखेंगे number of soldiers number of soldiers और यहां पर लिखेंगे food यह नहीं days लिखेंगे अब 600 soldiers थे तो 45 days के लिए हो जाता था 300 more soldiers और इसमें add हो गए यह नहीं कि अब 900 हो गए 900 हो गए यह कितने दिन में खतम हो जागे यह जल्दी खतम हो जागा इससे भी जल्दी खतम हो जागा तो इसमें वही inverse variation है अब क्या करेंगे इसके लिए 600 multiply 45 equals to 900 into x इसको solve करेंगे 600 by 45 oh sorry 600 into 45 upon 900 okay and x 0 से 0 cancel और 3 से 3 तो 6 तरी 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 एक्स यह नहीं कि 30 days में वह सारा का सारा खाना फिनिस कर लेंगे okay students it's your answer तो इस टाइप से questions का हमें answer देना है okay students next एक और questions off करते हैं फिर आपका देना okay students question हमारा 39 workers can complete a work in 95 days यहां पर worker लिखेंगे यहां पर days लिखेंगे okay यहां पर 39 workers हैं और 95 days में complete कर लेते हैं how many workers will complete the same work in 57 days तो 57 days में complete करने के लिए कितने worker चाहिए तो देखो यहां पर क्या हो रहा है पहले time जाला था पहले जाला दिन में कतम कर रहे थे 39 workers अब यहां पर जाला worker चाहिए तभी कम दिन में कतम कर पाएंगे यहां यह भी inverse variation हो गया है यह भी inverse variation हो गया है इन्वर्स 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 वेरीशन तो इसमें वही करेंगे 39 multiply 95 equals to x into 57 ओके तो x equals to 39 इन्टो 95 अपॉन 57 इसको cancel कर दो कितने से cancel होगा 3 से 3 बंजा 3, 39 जे 27, 3 से इसको cancel नहीं हो सकता यह हो सकता 3 बंजा 3, 339 ओके अब किस से किसको cancel कर दें 19 को 19 को इसको divide दे तो 5 ताइम हो जाएगा x equals to 13 5 ओके 65 ओके 65 ओके 65 और कर अगर आ जाए तो वो इसको 57 डेज में खतम करके कर देंगे ना खतम कर देंगे तो इस टाइब से questions को आपको solve कर देंगे इसी टाइब से next question है हमारे थिरी हमने करवा दिया थिरी आपको करने है यानि कि 4, 5 and 6 यह आपको home work है okay friends please score for card okay thank you very much